दोस्तों, Bigg Boss का पांचवा हफ्ता शुरू हो गया है। ऐसे में आइए जानते हैं कि Bigg Boss के पांचवें हफ्ते तक कौन सा कंटेस्टेंट है नंबर वन पे, तो कौन सा कंटेस्टेंट है शो में सबसे नीचे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं काजल सिंह और आपका स्वागत करती हूं BIG Headlines में। दोस्तों, अगर हम बात करें Bigg boss 14 के बारे में, तो Bigg boss 14 जो है आधा सीजन खत्म कर चुका है। ऐसे में बचा है आधा सीजन, यानी कि पांचवा हफ्ता शुरू हो गया है। बहुत सारे कंटेस्टेंट्स घर के अंदर हैं और चार कंटेस्टेंट्स की घर से एग्जिट भी हो गई थी, जिसमें से एक कंटेस्टेंट वापस आ गया है, यानी कि कविता कौशिक। ऐसे में शो में अब तक कौन बना है नंबर वन पे, आइए जानते हैं। वेल, नंबर वन की बात करें तो नंबर वन पर शो के पहले दिन से ही विराजमान है रूबीना। रूबीना जिस तरीके से शो में अपना परफॉर्मेंस दे रही हैं, ऑडियंस उन्हें काफ़ी पसंद कर रहे हैं, जिसके बाद कहीं ना कहीं रूबीना आती है नंबर वन पे। वहीं पे सेकंड नंबर की अगर हम बात करें तो सेकंड नंबर पर है इस समय जैस्मिन भसीन। जैस्मिन भसीन को भी जनता द्वारा काफ़ी प्यार मिल रहा है, जिसके चलते जैस्मिन भसीन जो है नंबर टू पर है। नंबर थ्री की अगर हम बात करें तो नंबर थ्री पे विराजमान है राहुल वैद्य। जनता के दिल में उतरे हैं राहुल और हो सकता है इस सीजन के आगे तक जाए, यानी कि सीजन के फिनाले तक जा सकते हैं राहुल वैद्य। तो वहीं पे चौथा नाम है इजाज खान का। इजाज भी जनता को कई ज़्यादा इम्प्रेस कर रहे हैं, जिसके चलते इजाज खान के भी बहुत सारे चांसेस है टॉप थ्री में जाने के। वेल, इस लिस्ट में अगला नाम आता है पवित्र पुनिया का। जी हाँ, पवित्र पुनिया जो है जिस तरीके से ऑडियंस को इम्प्रेस करने में कामयाब हुई हैं, जिसके चलते जनता का खूब सारा प्यार मिल रहा है पवित्र पुनिया का। इस लिस्ट में अगला नाम आता है अभिनव शुक्ला का। अभिनव जो है जिस तरीके की बॉन्डिंग शेयर करते हैं रूबीना के साथ शो में, ऑडियंस को रूबीना और अभिनव की जोड़ी काफ़ी पसंद आ रही है। इसके बाद अगला नाम आता है निक्की तांबोली का। शो में निक्की तांबोली ऐसा लग रहा है कि बहुत ज़्यादा इरिटेट कर रही हैं, उनकी हरकतें ऑडियंस को कुछ ज़्यादा राज नहीं आ रही है, जिसके चलते निक्की तांबोली का मुश्किल है टॉप थ्री में जाना। वेल, इस लिस्ट में अगला नाम आता है जान कुमार शानू का। जिस तरीके से जान जो है निक्की के इर्द गिर्द घूम रहे हैं, जान कुमार शानू इस लिस्ट में अगले नंबर पर आते हैं। वेल, जान के बाद नाम आता है शार्दुल पंडित का, जिसको हम देख रहे हैं शो में काफ़ी ज़्यादा एंटरटेनमेंट देते हुए। वेल, इस लिस्ट में अगला नाम आता है कविता कौशिक का, जो अभी हाल ही में Bigg Boss सीजन 14 के घर में आई हैं। वेल, कविता कौशिक भी शो में काफ़ी ज़्यादा एंटरटेन कर रही हैं। इस लिस्ट में हमने अली गोनी का नाम इसलिए नहीं जोड़ा है क्योंकि अली जो है अभी घर के सदस्य नहीं बने हैं। अली जो है क्वारंटाइन है। अली का जब क्वारंटाइन खत्म हो जाएगा तो अली भी इस लिस्ट में ज्वाइन हो जाएंगे। तो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए आपके अकॉर्डिंग कौन है Bigg Boss सीजन 14 के वो तीन टॉप कंटेस्टेंट जिन्हें आप फिनाले में देख सकते हैं। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए, ताकि जितनी भी लेटेस्ट अपडेट है मैं आप तक सबसे पहले पहुंचाती रहूं। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। Thank you so much.